यूपी एटीयस टीम ने देवबंदी में छापे मारी कर दू आतंकियों को गिरफतार किया है। दोनों नाज मंजिन में रह रहे थे। बताया जा रहा है कि आतंकी शेहनवाज और आखिप जैशे मुहमद चीप का फ्रकाव वीडियो दिखा कर मुस्लिम युवाओं को न सिर सुर्खियां बटोर रहा है। इस वक्त हम नाज मंजिल में पहुचे हैं जहां पर लस्क्रे मुहमद के जो आंतकी आकर रुगे थे। आंतकी सहनवाज और याकिब इस कमरे में आकर रुगे थे यह नाज मंजिल का A4 कमरा है जहां पर ATS ने आकर चापे मारी की, जबरन दर दिवाजा खुलवाया गया जहां और इसी कमरे से में वो लोग आकर रुके हुए थे यह नाज मंजिल का A4 कमरा है और इस कमरे पर हलांकि अभी लोग लगा दिया गया है और जो आंतकी है उनको फुलिस ने गिरफतार करके लखनो की ATS अदालत में पेस कर दिया है और पु नहीं तरह कि कयास भी लगाए जा रहे हैं कि आंतकवादी देवबंद में आकर रुके उनका कोई वरिफिकेशन नहीं हुआ बताया यह जा रहा है कि जो याकीब और सानवास थे वो अपने आका के वीडियो दिखा कर लोगों को और युवाओं को गुम्रा कर रहे थे जिस जो यहां का पुलिस विभाग और खूपया विभाग है वो इसको इसकी भनक में नहीं थे जिससे नहीं सिर्फ पुलिस विभाग की लापर वह ही सामने आ रही है बलकि खूपया विभाग भी फेल नजराया रोसन लाल सेनी यूटीवी सारा नावास